नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का super ias पर। सो हमारे टेलीकॉम और रेलवे मिनिस्टर श्री अश्विनी वैष्णव जी के द्वारा BSNL के कर्मचारियों को अब चेतावनी दे दी गई है। उन्होंने बड़े ही साफ और स्पष्ट शब्दों में यहां पर कह दिया है कि अगर आपसे काम नहीं होता तो आप लोग रिटायरमेंट लेकर घर बैठ सकते हैं। और इन्होंने यहां पर बल्कि ये भी कहा है कि सरकार जो कर सकती थी सरकार ने कर दिया है, अब बारी आपकी है। अगर आप लोग परफॉर्म नहीं करेंगे तो उस केस में हमें मजबूरन आपको या तो निकालना पड़ेगा या फिर आप यहाँ पे रिटायरमेंट लेकर बैठ सकते हैं। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि अलग-अलग न्यूज एजेंसीज ने इसको अलग-अलग तरीके से कवर किया। ऊपर की ये वाली खबर, इसमें लिखा हुआ है परफॉर्म और perish, telecom ministers stern message to BSNL employees. उसके बाद इंडिया टुडे इसको कवर किया, work or retire, telecom ministers ultimatum to BSNL employees in leaked audio. अगर हम लोग हिंदी मीडिया की बात करें तो उनके द्वारा भी इसकी कवरेज करी गई है। एबीपी लाइव के द्वारा इन्होंने कहा सरकारी रवैया छोड़ो नहीं तो रिटायर हो और घर जाने के लिए तैयार रहें। डीएनए हिंदी ने कवर किया कर्मचा कामचोरी छोड़ो वरना रिटायर होकर घर बैठो। ये वाली आप देख सकते हैं कई सारी तरीकों से इस चीज को यहाँ पे पेश किया गया है। तो हम लोग इस वीडियो में प्रमुख तौर से दो चीजों के ऊपर फोकस करने वाले हैं। पहला तो ये कि गवर्नमेंट के द्वारा जो रिसेंटली स्टेप्स लिए गए हैं BSNL जैसी कंपनी को रिवाइव करने के लिए, पुनर्जीवित करने के लिए जो इतना बड़ा revival package दिया गया है उसके बारे में चर्चा करेंगे। और साथ ही में बात करेंगे कि यहां पर वार्निंग के आधार पर जो अश्विनी वैष्णव जी ने क्या-क्या बातें कही हैं उसके बारे में चर्चा भी करी जाएगी। आइए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहां पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है so please do that, so that आपको हमारी सभी वीडियो के नोटिफिकेशंस टाइम टू टाइम मिलते रहें। राइट, सो आपको याद करवा दें, आज से 10-12 दिन पहले की बात है, जुलाई 28 2022 को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा, हमारे कैबिनेट के द्वारा बेसिकली एक बहुत ही बड़ा यहाँ पे revival package था जिसको कि अप्रूवल दिया गया था, जो कि 1.64 Lakh Crore का पैकेज था, जिसमें कि इन्होंने कहा था कि हम लोग BSNL को एक बार फिर से पुनर्जन्म देना चाहते हैं। इसमें इन्होंने कहा था कि ये वाला जो पूरा का पूरा अमाउंट है ये आने वाले 4 सालों में लगाया जाएगा, which will include both a cash component and a non cash component. इसके जो प्रमुख तौर पे फोकस एरियाज हैं उसके बारे में हम लोग ब्रीफली बात कर लेते हैं। नंबर 1, इन्होंने कहा कि इस पर्टिकुलर पैकेज के तहत government will focus on upgrading the BSNL services, जिसमें the company will be administratively allocated spectrum in 900 megahertz and 1800 megahertz frequencies, यानी कि आपके लिए जो आने वाला फोर जी फाइव जी जो हम स्पेक्ट्रम है वो आपको हम एलोकेट करने वाले हैं, सो that आपकी जो सेवाएं हैं वो और अपग्रेड हो सकें। सेकेंडली, इन्होंने ये भी कहा कि गवर्नमेंट जो है वो आपके केपेक्स यानी कि कैपिटल एक्सपेंडिचर को फंड करेगी, जो कि लगभग 22,471 करोड़ का होने वाला है for deployment of indigenous four G stack by the operator. ये इसका सेकेंड मेन फोकस एरिया था। थर्ड मेन फोकस एरिया इन्होंने कहा कि जो आपके एजीआर के ड्यूज हैं जो कि अभी तक बहुत ज्यादा बढ़ चुके हैं, आपको मालूम होगा जो एजीआर ड्यूज हैं इसको लेकर कई सारी प्राइवेट कंपनीज अक्सर सुर्खियों में रहती थी।
इस बार इन्होंने कहा है कि BSNL के जो एजीआर के ड्यूज हैं उनको हम लोग सेटल कर देंगे बाय कन्वर्जन इनटू इक्विटी, और साथ ही में government will provide funds to BSNL for settling the AGR dues. And number 4 पे इनके द्वारा कहा गया है कि अगर आपको कल को लॉन्ग टर्म लोन चाहिए तो उस केस में हम लोग आपको सोवरन गारंटी प्रोवाइड करेंगे सो that आपको लॉन्ग टर्म लोन रेज करने में आसानी हो सके। ये वाला जो प्रावधान है ये केवल BSNL के लिए नहीं बल्कि यहाँ पे साथ में एमटीएनएल के लिए भी ये वाला प्रावधान दिया गया है। एंड नंबर 5 जो कि गवर्नमेंट का एक बहुत ही बड़ा, ऐसा मान लीजिए ऑलमोस्ट रामबाण माना जा रहा है, the cabinet has also approved BSNL's merger with Bharat Broadband Nigam Limited, यानी कि BSNL और बीबीएनएल दोनों को यहां पे मर्ज किया जाएगा, जिसके चलते गवर्नमेंट का ये मानना है कि BSNL का जो फाइबर नेटवर्क है वो और ज्यादा यहां पे बूस्ट हो पाएगा। आपको बता दें कि गवर्नमेंट जो है वो आज की डेट में कोशिश कर रही है कि रूरल एरियाज में जो ऑप्टिकल फाइबर का नेटवर्क है उसको और तेजी से बढ़ाया जाए, और इसीलिए इनका ये मानना है कि जो ये नया वेंचर होगा इसमें अगर हम लोग दोनों के ऑप्टिकल फाइबर्स को कंबाइन कर देंगे तो हमारा जो नेटवर्क है वो काफी ज्यादा बढ़ जाएगा। ऑप्टिकल फाइबर का जो केबल है वो ऑलरेडी भारत में 1,45,000 विलेजेस में ऑलरेडी बिछाया जा चुका है under the digital India policy of the government. और अब यहां पे इस चीज को बैकग्राउंड लेते हुए हमारे मंत्री जी ने यह कह दिया है the government did what it could do, अब बारी आपकी है। इन्होंने सिंपली कहा this will be the new normal that we have to work with, perform और पेरिश। इन्होंने 62,000 से भी ज्यादा जो एम्प्लॉइज हैं जो BSNL में काम करते हैं उनको एक तरीके से अल्टीमेटम इशू कर दिया है। इन्होंने कहा that you either show up for work और there would be consequences. इन्होंने इसमें दो बड़ी अच्छी बातें कही हैं। इन्होंने सबसे पहली बात तो ये कही कि हमेशा हम लोग अब क्या करने वाले हैं कि आने वाले टाइम में मंथली ऑडिट होगा ऑफ द प्रोग्रेस अचीव्ड, यानी कि आपने कितना काम किया है, कितने उसके आउटकम्स निकले हैं, उसका हम लोग मंथली तौर पे ऑडिट करने वाले हैं। साथ ही में इन्होंने कहा कि I will measure the KPI, key performance indicators, the performance, the results every month. और इन्होंने कहा कि जो लोग यहाँ पे काम नहीं कर रहे उनको हम लोग वीआरएस दिलवा देंगे। तो ये दो बड़े मायने हैं जो कि इस चेतावनी से निकल कर आते हैं। एक तो मंथली ऑडिट का है और दूसरा वीआरएस का है, यानी कि गवर्नमेंट अब BSNL को प्राइवेटाइज नहीं कर रही है लेकिन उसको प्राइवेट कंपनीज की तरह रन करने की कोशिश कर रही है सो that यहां पे एम्प्लॉइज के और कंपनी के जो आउटकम्स हैं वो और भी बेहतर हो सकें। यहाँ पे सरकार ने बल्कि ये भी कहा कि हम लोग 1.64 Lakh Crore का पैकेज देते हुए बहुत बड़ा रिस्क ले रहे हैं और इसीलिए the government will not tolerate any laxity in this, we want the results in the 2 years. इन्होंने बल्कि साथ में एक और बात कही, इन्होंने कहा कि गवर्नमेंट अगर चाहती तो BSNL को एयर इंडिया की तरह मोनेटाइज भी कर सकती थी। आपको मालूम होगा कि एयर इंडिया जो है वो टाटा ग्रुप के द्वारा खरीद ली गई है और अगर ऐसा होता तो उस केस में बहुत बड़े लेवल पे धरना प्रदर्शन और बहुत सारे लोगों को यहाँ पे अपनी नौकरियां गंवानी पड़ सकती थी, लेकिन गवर्नमेंट काफी बड़ा रिस्क ले रही है। लगभग लगभग 1.6 Lakh Crore का जो पैकेज यहां पे दिया गया है इसमें गवर्नमेंट काफी बड़ा यहां पे जोखिम उठा रही है। सो इसीलिए गवर्नमेंट उम्मीद करती है कि आप लोग भी अपना यहां पे बेस्ट दें और इस संस्था को आगे बढ़ाने की कोशिश करें। आप लोग क्या सोचते हैं इस पूरी की पूरी डेवलपमेंट के बारे में, डेफिनेटली बताइए। बाय द वे आपको बता दें कि BSNL जो है वो आत्मनिर्भरता के लिए भी काफी कुछ कर रही है। जस्ट कल ही की बात है, अश्विनी वैष्णव जी के द्वारा BSNL को यह भी कहा, कह दिया गया है कि अगर आपको four G five G roll out करना है तो उसमें आप केवल और केवल मेड इन इंडिया यानी कि डोमेस्टिकली मेड टेक्नोलॉजी का ही इस्तेमाल करेंगे। इसके बारे में भी आप लोग अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में डेफिनेटली दीजिएगा। फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही। जाने से पहले बता दूं कि अगर आप लोग हमसे ज्योग्राफी एनसीईआरटी पढ़ना चाहते हैं दोस्तों, आप लोग ऐसा कर सकते हैं। इस क्लासेस के लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। इसके अलावा आप हमसे upsc की तैयारी भी कर सकते हैं घर बैठकर यूजिंग अ सिंगल सब्सक्रिप्शन, जिसमें कि आपको इंडिया के बेस्ट upsc इंस्टीट्यूट्स मिलेंगे और साथ ही में आपको हमारे द्वारा भी लेक्चर्स अवेलेबल करवाए जाएंगे। ये सभी चीजें आप लोग प्राप्त कर सकते हैं only in twenty four thousand rupees per annum अगर आप लोग मेरा special referral code A two sir इस्तेमाल करते हैं। Thank you so much for listening. Stay tuned and stay safe.